श्रीमद् अष्टावक्र गीता यथारूप हिंदी अनुवाद। श्रीमद् अष्टावक्र गीता चतुर्दश प्रकरणम। प्रकृत्या शून्य चित्तोयः प्रमादाद भाव भावना निद्रितो बोधित इव क्षीण संसरणो हि सः। प्रकृत्या शून्य चित्तः प्रमादाद भाव भावना यः निद्रितः इव बोधितः भवति सः हि क्षीण संसरण। अब शिष्य अपनी सुखरूप अवस्था का वर्णन करता है कि अपने स्वभाव से तो चित्त के धर्मों से रहित है और बुद्धि के द्वारा प्रारब्धकर्मों के वशीभूत होकर अज्ञान के कारण संकल्प विकल्प की भावना करता है। जिस प्रकार कोई पुरुष सुखपूर्वक शयन करता होए उसको कोई पुरुष जगाकर काम करावे तो वह काम उस पुरुष के मन की इच्छा के अनुसार नहीं होता है, किंतु अन्य पुरुष के वशीभूत होकर कार्य करता है। वास्तव में उसका चित्त कार्य के संकल्प विकल्प से रहित होता है। किसी प्रकार प्रारब्ध कर्मानुसार संकल्प विकल्प करने वाले पुरुष का चित्त विषयों से शांत अर्थात संसार रहित होता है। कदनानी व मित्राणिक में विशदस्य वा कशास्त्रम कच्च विज्ञानम यदा मे गलितास्था यदा मे स्पृहा गलिता तदा मे धनानि व मित्राणि क विशदस्य वह कु शास्त्रम कु विज्ञानम च कु। विश्ववासना से रहित पूर्ण रूप जो मैं हूँ तिस मेरी यदि इच्छा नष्ट हो गई तो फिर मेरे धन कहाँ, मित्रवर्ग कहाँ, विषरूप लुटेरे कहाँ और शास्त्र कहाँ, अर्थात इनमें से किसी वस्तु भी मेरी आसक्ति नहीं रहती है। विज्ञाते साक्षिपुरुषे परमात्मनि चेश्वरे नैराश्ये बंध मोक्षे च चिंता मुक्ते मम। साक्षिपुरुषे परमात्मनि ईश्वरे च विज्ञाते बंध मोक्षे च नैराश्ये सति मम मुक्ते चिंता न। देह, इंद्रिय और अंतःकरण के साक्षी सर्वशक्तिमान परमात्मा का ज्ञान होने पर पुरुष को बंध तथा मोक्ष की आशा नहीं होती है और मुक्ति के लिए भी चिंता नहीं होती है। अंतर्विकल्प शून्यस्य बहिः स्वच्छंदचारिणः भ्रांतस्यैव दशास्तास्तास्ताशा एव जानते। अंतर्विकल्प शून्यस्य भ्रांतस्य इव बहिः स्वच्छंदचारिणः ज्ञानिनः ताः ताः दशाः तादृशाः एव जानते। अंतःकरण के विषय संकल्प विकल्प से रहित और बाहर भ्रांत पागल पुरुष की समान स्वच्छंद होकर विचरने वाले ज्ञानी की तिन तिन दशाओं को तैसे ही ज्ञानी पुरुष जानते हैं। इति श्रीमदष्टावक्रगीतायां ब्रह्म विद्यायां भाषाटीक्या सहितं शांतिचतुष्टयं नाम चतुर्दशम प्रकरणं समाप्तम्। यह श्रीमद्भागवतम के चौदहवें अध्याय का समापन है। श्रीमद्भागवतम का चौदहवां अध्याय, जिसे शांतिचतुष्टय के नाम से जाना जाता है। श्रीमद् अष्टावक्र गीता पंचदश प्रकरणम। यथार्थोपदेशेन कृतार्थ स बुद्धिमान।
आजीवम जिज्ञासुः परस्तत्र विमुह्यति। सत्व बुद्धिमान शिष्यः यथा तथा उपदेशेन कृतार्थः भवति परः आजीवम जिज्ञासुः अपि तत्र विमुह्यति। यद्यपि गुरु ने शिष्य के अर्थ पहले आत्मतत्व का उपदेश किया है तथा शास्त्र में ऐसा नियम है कि कठिन से जानने योग्य होने के कारण शिष्यों के अर्थ आत्मतत्व का बारंबार उपदेश करना चाहिए और छांदोग्य उपनिषद के विषय गुरु ने शिष्य के अर्थ बारंबार आत्मतत्व का उपदेश किया है। इस कारण गुरु फिर भी शिष्य के अर्थ आत्मतत्व का उपदेश करते हुए प्रथम ज्ञान के अधिकारी और अंधिकारी का वर्णन करते हैं कि जिसकी बुद्धि सात्विकी होती है वह शिष्य यथाकथंचित उपदेश श्रवण करके भी कृतार्थ हो जाता है। इस कारण ही सत्ययुग के विषय केवल एक अक्षर ब्रह्मा जो कार तिसके ही उपदेश मात्र से अनेक शिष्य कृतार्थ हो गए अर्थात ज्ञान को प्राप्त हो गए और जिनकी तामसी बुद्धि होती है उनको मरण पर्यंत उपदेश करो तब भी उनको आत्मस्वरूप का ज्ञान नहीं होता है, किंतु महामोह में पड़े रहते हैं। प्रहलाद जी का पुत्र विरोचन दैत्य था, उनको ब्रह्मा जी ने अनेक बार उपदेश किया तो भी वह महामोहयुक्त ही रहा, क्योंकि वह तामसी बुद्धिवाला था। मोक्षो विषवैरस्य बंधो वैशिको रस एतावदेव विज्ञानं यथेच्छसि तथा कुरु। विषवैरस्यं मोक्ष वैशिकः रसः बंधः विज्ञानम एतावत् एव यथा इच्छसि तथा कुरु। अब बंध और मोक्ष का स्वरूप दिखाते हैं कि विषयों के विषय आसक्ति न करना यही मोक्ष है और विषयों में प्रति करना यही बंधन है। इतना ही गुरु और वेदांत के वाक्यों से जानने योग्य है। इस कारण हे शिष्य, जैसी तेरी रुचि हो वैसा कर। वाग्मिप्राज्ञम होद्योगंजनन मूकजडालसम करोति तत्त्वबोधोऽयमतस्त्यक्तो बुभुक्षुभिः। अयं तत्त्वबोधः वाग्मिप्राज्ञमहोद्योगं जनम मूकजडालसम करोति आथ बुभुक्षुभिः त्यक्त। अब इस बात का वर्णन करते हैं कि तत्वज्ञान के सिवाय किसी अन्य से विषयासक्ति का नाश नहीं हो सकता है। यह प्रसिद्ध तत्वज्ञान वाचाल पुरुष को मूक गूंगा कर देता है, पंडित को जड़ कर देता है, परम उद्योगी पुरुष को भी आलसी कर देता है, क्योंकि मन के प्रत्यगात्मा के विषय लगने से ज्ञानी की वाणी मन और शरीर की वृत्तियां नष्ट हो जाती हैं। इस कारण ही विषय भोग की लालसा करने वाले पुरुषों ने आत्मज्ञान का अनादर कर रखा है। न त्वं देहो न ते देहो भोक्ता कर्ता न वा भवान्। चिद्रूपोऽसि सदा साक्षी निरपेक्ष सुखं च। हे शिष्य, त्वं देहः न तथा ते देहः न भवान् कर्ता वा भोक्ता न यतः भवान् चिद्रूपा सदा साक्षी असि आथ निरपेक्ष सन सुखं च। अब तत्वज्ञान की प्राप्ति के अर्थ उपदेश करते हैं कि हे शिष्य, तू देहरूप नहीं है तथा तेरा देह नहीं है, क्योंकि तू चैतन्य रूप है। किसी प्रकार तू कर्मों का करने वाला तथा कर्मफल का भोगने वाला नहीं है, क्योंकि कर्म करना और फल भोगना यह मन और बुद्धि के धर्म है, और तू तो मन और बुद्धि से भिन्न साक्षी मात्र इस प्रकार है जिस प्रकार घट का देखने वाला घट से भिन्न होता है। इस कारण हे शिष्य, देह के संबंधी जो स्त्री पुत्रादि तिन से उदासीन होकर सुखपूर्वक विचर। रागद्वेषौ मनोधर्मो न मनस्ते कदाचन। निर्विकल्पोऽसि बोधात्मा निर्विकारः सुखं च। रागद्वेषौ मनोधर्मी भवतः मनः ते संबंधी कदाचन न भवति यतः त्वं निर्विकल्पः बोधात्मा असि आथ निर्विकारः सन संसुखं चर। हे शिष्य, राग और द्वेष आदि मन के धर्म है, तेरे नहीं है, और तेरा मन के साथ कदापि संबंध नहीं है, क्योंकि तू संकल्प विकल्परहित ज्ञान स्वरूप है। इस कारण तू रागादि विकार रहित होकर सुखपूर्वक विचर। सर्वभूतेषु चात्मानं सर्वभूतानि चात्मनि विज्ञाय निरहंकारो निर्ममस्त्वं सुखी भव। सर्वभूतेषु च आत्मानं सर्वभूतानि च आत्मनि विज्ञाय त्वं निरहंकारः त्वं निर्ममः सन् सुखी भव। आत्मा संपूर्ण प्राणियों के विषय कारण रूप से स्थित है और संपूर्ण प्राणी आत्मा के विषय अध्यस्त है। इस प्रकार जानकर ममता और अहंकार रहित सुखपूर्वक स्थित हो। विश्व स्फूर्ति यत्रेदं तरंगा इव सागरे तत्त्वमेव न संदेहश्चिन्मूत विज्वरो भव। यत्र इदं विश्वं सागरे विश्वं सागरे तरंगा इव स्फूर्ति तत्त्वं तत् अत्र संदेहः न आथा हे चिन्मूत त्वं विज्वर भव। जिस प्रकार समुद्र के विषय जो तरंग है वे कल्पित और अनित्य है, इसी प्रकार जिस आत्मा के विषय यह विश्व कल्पित है वह तू ही है, इसमें कुछ संदेह नहीं है। इस कारण हे चैतन्य रूप शिष्य, तू संपूर्ण संतापरहित हो। श्रद्धस्व तात श्रद्धस्व नात्र मोहं कुरुष्व भोः। ज्ञानस्वरूपो भगवानात्मा त्वं प्रकृतेः परा। भोः तात श्रद्धस्व श्रद्धस्व अत्र मोहं न कुरुष्व यतः त्वं ज्ञानस्वरूपः भगवान प्रकृतेः परः आत्मा असि। हे तात, गुरु और वेदांत के वचनों पर विश्वास कर, आत्मा की चेतन स्वरूपता के विषय में मोह कहिए संशय विपर्यय स्वरूप अज्ञान मत कर, क्योंकि तू ज्ञान स्वरूप सर्वशक्तिमान प्रकृति से पर आत्मस्वरूप है। गुणैः संवेष्टितो देहस्तिष्ठत्यायाति याति च आत्मा न गंता नागंता किमेन्नुशोचसि। गुणैः संवोष्टता देह तिष्ठति आयाति याति च आत्मा न गंता न आगंता आथ एनम किम अनुशोचसि। गुण कहिए इंद्रिय आदि से वेष्टित देह ही संसार के विषय रहता है, आता है और जाता है, और आत्मा तो न जाता न आता है। इस कारण मैं जाऊंगा, मेरा मरण होगा इत्यादि देह के धर्मों से आत्मा के विषय शोक मत कर, क्योंकि आत्मा तो सर्वव्यापी और नित्य स्वरूप है।
देहस्तिष्ठतु कल्पान्तं गच्छत्व चैव वा पुनः व वृद्धिः क्व च वा हानिस्तव चिन्मात्ररूपिणः। देहः कल्पान्तं तिष्ठतु वा पुनः अद्य एव गच्छतु, चिन्मात्ररूपिणः तव क्व हानिः वा क्व च वृद्धिः। हे शिष्य, यह देह कल्प पर्यंत स्थित रहे अथवा अभी नष्ट हो जाए तो उससे तेरी न हानि होती है और न वृद्धि होती है, क्योंकि तू तो केवल चैतन्य स्वरूप है। त्वय्यनन्तमहाम्भोधौ विश्ववीचिः स्वभावतः उदेतु वास्तमाया तुन्ते वृद्धिर्न वाक्षति। अनंतमहाम्भोधौ त्वयि स्वभावतः विश्ववीचिः उदेतु वा अस्तम आयातु ते वृद्धिः न वा क्षतिः न। हे शिष्य, तू चैतन्य अनंत स्वरूप है और जिस प्रकार समुद्र के विषय तरंग उत्पन्न होती है और लीन हो जाती है, तिस प्रकार तेरे आत्मा के विषय स्वभाव से संसार की उत्पत्ति और लय हो जाता है, तिससे तेरी किसी प्रकार की हानि अथवा वृद्धि नहीं है। ताच्चिन्मात्ररूपोऽसिं ते भिन्नमिदं जगत् अतः कस्य कथं कुत्र हेयोपादेय कल्पना। हे तात, त्वं चिन्मात्ररूपा असि, इदं जगत् ते भिन्नं न, आथ हेयोपादेय कल्पना कस्य कुत्र कथं स्यात्। हे शिष्य, तू चैतन्य मात्र स्वरूप है, यह जगत तुझसे भिन्न नहीं है, इस कारण त्यागना और ग्रहण करना कहाँ बन सकता है और किसका हो सकता है और किस में हो सकता है। एकस्मिन्नव्यये शान्ते चिदाकाशमले त्वयि कुतो जन्म कुतो कर्म कुतोऽहंकारेव च। एकस्मिन् अव्यये शान्ते चिदाकाशे अमले त्वयि जन्म कुतः कर्म कुतः अहंकारः च एव कुतः। हे शिष्य, तू अविनाशी एक शांत चैतन्याकाश स्वरूप और निर्मलाकाश स्वरूप है, इस कारण तेरा जन्म नहीं होता है तथा तेरे विषय अहंकार होना भी नहीं घट सकता है, क्योंकि कोई द्वितीय वस्तु होए तो अहंकार होता है तथा तेरे विषय जन्म होना भी नहीं बन सकता है, क्योंकि अहंकार के बिना कर्म नहीं होता है, इस कारण तू शुद्ध स्वरूप है। यत्त्वं पश्यसि तत्रैकस्त्वमेव प्रतिभाससे कि पृथक भासते स्वर्णात् कटकांगदनूपुरम्। यत्त्वं पश्यसि तत्र त्वम् एव एकः प्रतिभाससे कटकांगदनूपुरं किं स्वर्णात् पृथक भासते। जिस प्रकार कटक, बाजूबंद और नूपुर आदि आभूषणों के विषय एक सुवर्ण ही भासता है, इसी प्रकार जिस दो कार्य को तू देखता है, तिस दो कार्य के विषय एक कारण स्वरूप तू ही आत्मा ही भासता है। अयं सोहमयं नाहं विभागमिति संत्यज सर्वमात्मेति निश्चित्य ने संकल्प सुखी भव। सः अयम अहम अयम अहम न इति विभागम संत्यज तथा सर्वम आत्मा इति निश्चित्य निःसंकल्पः सन सुखी भव। यह जो संपूर्ण देह आदि पदार्थ है, तिनका मैं साक्षी हूँ और मैं देह इंद्रिय आदि रूप नहीं हूँ अथवा यह मैं हूँ और यह मैं नहीं हूँ, इस भेद का त्याग कर और संपूर्ण जगत आत्मा ही है ऐसा निश्चय करके संपूर्ण संकल्प विकल्पों को त्याग कर सुखी हो। तवैवाज्ञान्तो विश्वं त्वमेका परमार्थतः त्वत्तोऽन्यो नास्ति संसारी न संसारी च कश्चन। विश्वं तव अज्ञानतः एव भवति, परमार्थतः त्वम् एक एव आथ संसारी त्वत्तः अन्यः न अस्ति असंसारी च कश्चन त्वत्तः अन्यः न अस्ति। हे शिष्य, तेरे अज्ञान से ही विश्व भासता है, वास्तव में संसार कोई नहीं है, परमार्थ स्वरूप अद्वितीय तू एक ही है, इस कारण ही तुझसे अन्य कोई संसारी अथवा असंसारी नहीं है। भ्रांतिमात्रमिदं विश्वं न किंचिदिति निश्चयी निर्वासनः स्फूर्तिमात्रो न किंचिदिव शाम्यति। इदं विश्वं भ्रांतिमात्रं किंचित न इति निश्चयी पुरुषः निर्वासनः स्फूर्तिमात्रः सन् न किश्चित् शाम्यति। यह विश्व भ्रांति मात्र से कल्पित है, वास्तव में किंचन मात्र भी सत्य नहीं है। इस प्रकार जिसको निश्चय हुआ है वह पुरुष वासनारहित और प्रकाश स्वरूप होकर केवल चैतन्य स्वरूप के विषय शांति को प्राप्त होता है। एक एव भवाम बोधावासीदस्ति भविष्यति न ते बंधोस्ति मोक्षो वा कृतकृत्यः सुखंच। भवाम बोधो एका एव आसीत् अस्ति भविष्यति आथा ते बंधः वा मोक्षः न अस्ति आथ त्वं कृतकृत्यः सन् सुखं चर। भूत भविष्यत और वर्तमान रूप त्रिकाल में भी इस संसार समुद्र के विषय तू ही था और तू ही है तथा तू ही होगा, अर्थात इस संसार के विषय सदा एक तू ही रहा है। इस कारण तेरा बंध और मोक्ष नहीं है। सो कृतार्थ हुआ तू सुखपूर्वक विचर। मा संकल्प विकल्पाभ्यां चित्तं क्षोभय चिन्मय उपशाम्य सुखं तिष्ठ स्वात्मन्यानंद विग्रहे। हे शिष्य चिन्मय, संकल्प विकल्पाभ्याम चित्तं मा चित्तं क्षोभय उपशाम्य आनंद विग्रहे स्वात्मनि सुखम तिष्ठ। हे शिष्य, तू चैतन्य स्वरूप है, संकल्प और विकल्पों से चित्त को चलायमान मत कर, किंतु चित्त को संकल्प विकल्पों से शांत करके आनंद रूपात्म स्वरूप के विषय सुखपूर्वक स्थित हो। त्यजैव ध्यानं सर्वत्र मा किंचिद् हृदि धारय। आत्मा त्वं मुक्त एवासि के विमृश करिष्यसि। सर्वत्र एव ध्यानं त्यज, हदि किंचित अपि मा धारय। आत्मा त्वं मुक्तः एव असि, आथ विमृश किम करिष्यसि। हे शिष्य डॉट सर्वत्र ही ध्यान का त्याग कर, कुछ भी संकल्प विकल्प हृदय के विषय धारण मत कर, क्योंकि आत्मरूप तू सदा मुक्त ही है। फिर विचार ध्यान करके और क्या फल प्राप्त करेगा। इति श्रीमदष्टावक्रमुनिविरचितायां ब्रह्म विद्यायां भाषाटीक्या सहितं तत्त्वोपदेशविंशतिकं नाम पंचदशं प्रकरणं समाप्तम्। यह श्रीमद् अष्टावक्र मुनि द्वारा संकलित ब्रह्मा विद्या का पंद्रहवां अध्याय है, जिसमें भाषा पर टिप्पणी है, जिसका शीर्षक है तत्व उपदेशविंशतिका।